दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे पांच AI SEO tools जो आपको यूज़ करने चाहिए। और अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं या फिर आप किसी कंपनी के लिए ब्लॉगिंग करते हैं या फिर आप एक एजेंसी ओनर हैं तो आपके लिए ये टूल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, जिसको कि आप अपनी वेबसाइट्स के लिए यूज़ कर सकते हो और हर टूल से आप कुछ ना कुछ यहाँ से निकाल के लेके आ सकते हो। अब मैं बताना चाहूँगा इसमें से कुछ टूल्स तो टोटली फ्री है, कुछ टूल्स फ्रीमियम है, मतलब वो आपको फ्री में भी एक्सेस देते हैं उनके प्लेटफॉर्म का यूज़ करने का, और बाद में आप उनको पेड भी, like if you like their services you can go for always paid services. तो चलिए बात करते हैं उन टूल्स की और वो कौन से टूल्स हैं, कैसे हैं, क्या नाम है, क्या फीचर्स है, वो सारी चीज़ें अपन डिस्कस करते हैं इस वीडियो के अंदर। तो हमारा टूल नंबर वन है मार्केट म्यूज डॉट कॉम। इस टूल की मदद से आप कंटेंट स्ट्रेटजी फिगर आउट कर सकते हो, आप गेस कर सकते हो। इस टूल की मदद से आप किसी वेबसाइट की कंटेंट स्ट्रेटजी को आप गेस कर सकते हो और एक बेहतरीन डिसीजन बना सकते हो। चलिए स्क्रीन पे मैं दिखाता हूँ ये टूल किस तरीके से आपको दिखता है।
दोस्तों मार्केट म्यूज़ को आप काफ़ी अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हो। जैसे ये आपको बोलता है कि कंटेंट स्ट्रेटजी आप एनालाइज कर सकते हो किसी भी वेबसाइट की। जैसे इसमें बोलता है most content strategies are build on generic data and opinions. आप अपने लाइक डिसीजन लेने के लिए काफ़ी टूल आपको हेल्प करता है। आप इसको फ्री में भी यूज़ कर सकते हो और इसके कुछ बेनिफिट्स हैं, जैसे कि own your topic in the SERPs. आप वीडियो जाके चेकआउट कर सकते हो। इसमें आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे कि कैसे आप इस टूल को यूज़ कर सकते हो और किस तरीके से ये टूल आपको बहुत सारी चीज़ों में हेल्प कर सकता है। जैसे answer hard questions with perspective insights, है ना। आपको यहाँ पे बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स मिल जाएंगे जिनको कि आप ये, अ, उसके ऊपर अपना डिसीजन लेके एनालाइज करके अपने वेबसाइट में वो कंटेंट ऐड कर सकते हो। और जैसे पूरा कंटेंट प्लानिंग में आपको काफ़ी अच्छे से हेल्प करेगा। उसके बाद आप यहाँ पे चेकआउट करो वेबसाइट पे जाके इनके कॉम्पिटिटिव कंटेंट एनालिसिस, है ना। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं इसके। कंटेंट ब्रीफिंग, है ना, तो कंटेंट रिलेटेड पूरा Content optimization भी आपको देगा, स्कोर भी यहाँ पे देता है कि, अ, लाइक आप जो कम्पीट कर रहे हैं किन वेबसाइट से उनका क्या स्कोर है। तो काफ़ी अच्छा टूल है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर हम इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये आप इसको फ्री में यूज़ कर सकते हो, मतलब इसमें फ्री वाला जो सेक्शन है इसमें कोई टाइम लिमिट नहीं है कि आपको, अ, सात दिन का है, लाइक फिफ्टीन डेज़ का ट्रायल है। कंटिन्यू विद फ्री करके आप इसको यूज़ कर सकते हो इस टूल को। अगर आपको लगता है अच्छा तब जाके आप प्राइसिंग वाइजिंग चेक करके अपग्रेड कर लेना, नहीं तो कोई इतना एज सच ज़रूरत नहीं है, फ्री में भी यूज़ करो।
हमारा टूल नंबर दो है, उसका नाम है मेटा जिनी एआई। इस टूल की मदद से आप मेटा डेटा प्रिपेयर कर सकते हैं एआई की मदद से, जैसे ये टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग्स, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे बहुत ईजिली कर पाएंगे। आपको बहुत ईजिली आप अपने जो भी कंटेंट फॉर्म जो भी आप लाइक, अ, ऑनलाइन करते हैं, ऑफलाइन करते हैं, उसमें आप ईजिली इस टूल का यूज़ करके उसके लिए मेटा डेटा जनरेट कर सकते हैं।
तो गाइस मेटाजिनी एआई, जैसे कि मैंने आपको बताया कि टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग्स और थंबनेल आइडियाज़ के लिए यूज़ होता है। आप कोई भी डिजिटल कंटेंट बना रहे हो, चाहे वीडियो बना रहे हो या फिर आप टेक्स्ट बना रहे हो, उन सब के लिए आप चेकआउट कर सकते हो इस टूल को। ये भी ए आई ड्रिवन टूल है जो कि एस ई ओ में काफ़ी हेल्पफुल रहता है। बहुत ही बेसिक सा लेआउट है इनकी वेबसाइट का, आप साइन इन कर सकते हो। और बेस्ट पार्ट ये है कि ये जो टूल है काफ़ी अफोर्डेबल है, मतलब इस पर आपको ज़्यादा प्राइस पैसा देने की भी ज़रूरत नहीं है। आप देखो फ्री में भी इसको यूज़ कर सकते हो, बट फ्री में कुछ लिमिटेशंस होती हैं, तो फ्री में आप इस टूल को यूज़ करो। अगर आपको लगता है कि नहीं भाई मुझे इस फ्री से थोड़ा और बेटर सर्विसेज चाहिए और बेटर चीज़ें चाहिए, तो definitely you can always upgrade this tool. ठीक है, मेटा जीनी ए आई काफ़ी पावरफुल टूल है मेटा डेटा को जनरेट करने के लिए, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हो।
अब चलिए बात करते हैं हमारे टूल नंबर थ्री की। तो हमारा जो टूल नंबर थ्री है उसका नाम है चेक फॉर एआई। जैसे कि आप सब जानते हो आजकल एआई का ही ज़माना है और सब लोग एआई रिटर्न कंटेंट ही अपनी वेबसाइट पे पोस्ट करते हैं। बट अब कैसा हुआ अगर आपने किसी एम्प्लॉय को काम दिया है या फिर आपने किसी को ऑर्डर दिया है कंटेंट लिखने का और वो आपको copy paste content, AI written content या चैट जीपीटी से कंटेंट लिख देता है और आपको भेज देता है, तो अब आप कैसे उसको आइडेंटिफाई करोगे? तो चेक फॉर एआई एक टूल है जिसकी मदद से आप वो कंटेंट एआई द्वारा लिखा गया है कि नहीं लिखा गया है वो आप फिगर आउट कर सकते हो। और काफ़ी यूजफुल टूल होगा अगर आप इसको यूज़ करते हैं, और अगर आप कंटेंट जनरेशन वाली गेम में हैं तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल टूल रहेगा आपके लिए।
चेक फॉर एआई का आप लेआउट इस तरीके से देख सकते हो कि इस तरीके से आपको दिखा देता है। जैसे कि मैंने बताया कि कोई भी एआई रिटर्न कंटेंट आपको मिलता है, आपको कोई भेजता है तो कैसे पता करें वो एआई से रिटर्न है कि नहीं, तो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। इस टूल को साइन अप करना है सिंपल, और ये टूल फ्री है, आपको यहाँ पे कोई पैसे देने की भी ज़रूरत नहीं है। Just go and use this tool for free, मतलब इसमें कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। तो गाइज आप चेक फॉर एआई को यूज़ कर सकते हो simple find an AI text पे क्लिक करके। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको साइन अप करने को बोलेगा, तो ऑलरेडी मैंने इसमें साइन अप करना है क्या बहुत ईजी है। आपके पास अगर लाइक गूगल अकाउंट है या फिर आपने ऑलरेडी पहले बनाया हुआ है तो आप इस टूल को यूज़ कर सकते हो। ये टूल फ्री टू यूज़ है, यहाँ पे आप जाके अपने कोई भी ए आई रिटर्न कंटेंट है उसको चेक कर सकते हो कि ए आई द्वारा लिखा गया है कि ये कि ह्यूमन रिटर्न कंटेंट है, तो इससे आप पता लगा सकते हो। और जैसे पहले प्लेगरिज्म हम चेक करते थे, यहाँ पे हमको ए आई रिटर्न कंटेंट भी फेच हो जाएगा, जिससे कि आप अपनी वेबसाइट पर अगर ए आई रिटर्न कंटेंट डाल देते हो तो that can harm your SEO. But अगर आप लाइक चेक फॉर एआई को यूज़ करके उसका आइडेंटिफाई कर लो तो उसमें जो भी एआई रिटर्न लाइन है उसको आप थोड़ा सा कस्टमाइज़ कर सकते हो, जिससे कि वो यूनिक। और
चलिए बात करते हैं हमारे फोर्थ नंबर के टूल की। तो हमारा फोर्थ नंबर का टूल है उसका नाम है शीट ए आई डॉट ऐप। इस टूल की मदद से आप इसको इंटीग्रेट कर सकते हो गूगल शीट्स में और इसके फ़ायदे निकाल सकते हो। चलिए आपको दिखाते हैं वो क्या benefits।
Sheet A I dot app जो है इसको आप लाइक कहते हैं कि चैट जीपीटी इनसाइड शीट्स। आप गूगल शीट्स के अंदर चैट जीपीटी के तरह एक्सेस ले सकते हो। इस टूल को भी यूज़ करने के लिए आपको कोई क्रेडिट कार्ड की ज़रूरत नहीं, एड ऑन इनका इंस्टॉल करो, इसको सिंपल आप यूज़ कर सकते हो, है ना। इनके इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे automated data analysis with AI कर सकते हो, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, आप जाके चेकआउट करो इनकी साइट पे।
जनरेट इमेज विद AI, मतलब इमेज भी आप जनरेट कर सकते हो इसी टूल का यूज़ करके। तो यहाँ पे देखो इनकी कुछ ट्यूटोरियल वीडियोस हैं जिसको अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप देख सकते हो। और बाकी प्राइसिंग तो बहुत ही सस्ता है, मतलब फ्रीमियम फ्री में भी आपको मिलता है यहाँ पे, जिसमें कि आपको कोई पैसा नहीं देना। बाकी अगर आपको चाहिए तो आप इनका वो फ्रीमियम है, मतलब फ्री में भी यूज़ करो, अपग्रेड करना है तो कर सकते हो, नहीं तो फ्री में ही इसके मज़े लेते रहो।
अब बात कर लेते हैं हमारे टूल नंबर फाइव की। तो हमारा जो टूल नंबर फाइव है उसका नाम है ब्लॉग एनएलपी।
तो गाइस हमारा जो ब्लॉग एनएलपी टूल है, ये टूल आपको हेल्प करता है मतलब कंटेंट क्रिएशन में। आपको अगर एआई रिटर्न कंटेंट, आप सब में से कुछ लोग बोलोगे चैट जीपीटी अपन यूज़ कर लेंगे, चैट जीपीटी यूज़ कर लोगे बहुत अच्छी बात है, बट चैट जीपीटी पेड हो गया है अभी, वो आपको ट्वेंटी डॉलर पर मंथ ले रहा है। देखो ये ऐसे तो ये टूल भी ले रहा है, फ्री में आपको कोई नहीं देता, but up to some extent यहाँ से आप content human written type generate कर सकते हो और फ्री में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। कुछ लिमिटेशंस हैं कि like limit amount of usage per week, free features, एक हफ्ते में आप कुछ लिमिटेड प्राइस ही यूज़ कर सकते हो इनका, सॉरी लिमिटेड ही फीचर्स यूज़ कर सकते हो। और क्यों यूज़ करें उस टूल को वो भी यहाँ पे उन्होंने लिखा है, तो जाके चेकआउट कर लेना, फ्री और प्रीमियम जो भी है। तो ये टूल भी आपको एसईओ राइटिंग में काफ़ी हेल्प कर सकता है और ज़रूर चेकआउट करिए ब्लॉग एनएलपी, साइन इन करिए, क्लिक करिए और यूज़ कर लीजिए।
दोस्तों ये कुछ ऐसे पांच SEO AI tools थे जिनको आपको यूज़ करना चाहिए। I hope आपने इन टूल्स को समझा और इनके बारे में जाना, और जब आप इनको यूज़ करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट ये आपकी लाइफ में एड ऑन करेंगे और आपकी लाइफ काफ़ी ईजी बना देंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, तो दोस्तों आपने जान लिया ये जो पांच एसईओ के AI tools हैं ये आपको काफ़ी हेल्प कर सकते हैं, बहुत सारे वेज में हेल्प कर सकते हैं। तो I hope आप जाके इन टूल्स को ट्राई करेंगे और इनको अपनी रियल लाइफ में यूज़ करेंगे और अपनी वेबसाइट का ट्रैफिक, अपनी वेबसाइट को बहुत ज्यादा आपकी एसईओ में हेल्प करेंगे। ठीक है गाइस, और मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आपकी एसईओ रिलेटेड कोई भी क्वेरी रहती है, अगर आप समझ नहीं पा रहे हैं, आपको नहीं समझ पा रहा है कैसे करना है, कोई इशू आ रहा है या फिर आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक नहीं ग्रो हो रहा है, तो आप तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरे वेबसाइट का लिंक है bizgromedia.com और इवन हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है कंपनी का, आप उस पर जाके चेकआउट कर सकते हैं, अपनी क्वेरी पूछ सकते हैं और जो भी आपकी एसईओ रिलेटेड इश्यूज है, प्रॉब्लम्स है, उसको अपन सॉल्व कर देंगे। और जाने से पहले वीडियो अगर ये अच्छी लगी हो तो इसको लाइक जरूर करिए, इससे मोटिवेशन बनता है और अच्छी वीडियोज बनाने के लिए। और एसईओ सीरीज में, पॉडकास्ट वाली सीरीज में हमारे चैनल पर काफी सारे वीडियोज हैं, सात सौ से ज्यादा वीडियोज हैं, जाके आप उनको चेकआउट कर सकते हो। हर वीडियो से कुछ ना कुछ आप सीख सकते हो। इंस्टाग्राम पे मैं काफी एक्टिव रहता हूँ, वहाँ पे भी आप मुझे चेकआउट कर सकते हो। हमारा एक Telegram channel भी है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, जाके उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे भी हम डेली बेसिस पे बहुत सारी चीजें शेयर करते रहते हैं। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then take care. और, और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है, कुछ आप पूछना चाहते हो तो नीचे जो कमेंट सेक्शन में आप लिख के पूछ सकते हो, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, goodbye.